हेलो दोस्तों नमस्कार। अभी अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है जहां पर आतंकी हमलों के बीच कश्मीर जा रहे हैं करीब पांच हजार कश्मीरी पंडित। क्या है बड़ा कारण बताएंगे। तो वहीं कठुआ के दहशतगर्दों का हुआ दी एंड। Pakistan में बनी मैगी चॉकलेट और दवाएं लेकर आए आतंकवादी। क्या मुंबई हमले जैसी थी इनकी साजिश, करेंगे बड़ा खुलासा। तो वहीं अभी अभी चालीस भारतीयों की मौत की बड़ी खबर आ रही है। पूरा भारत का विदेश मंत्रालय हो गया अलर्ट। दोस्तों बताएंगे कहां की बड़ी खबर है, सारी जानकारियां बताएंगे। बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले अपने भारत देश का निरंतर विकास चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा। बढ़ते हैं पहली बड़ी खबर की तरफ, जहां आतंकी हमलों के बीच कश्मीर जा रहे हैं करीब पांच हजार कश्मीरी पंडित। क्या है कारण बता दें, jammu kashmir इस वक्त एक के बाद एक आतंकी हमलों के कारण दहल उठा है। राज्य के कठुआ, रियासी और डोडा में आतंकी हमले हुए हैं, जिसमें कई लोगों की जानें भी चली गई हैं। रियासी में तो तीर्थ यात्रियों की बस पर ही आतंकी हमला किया है। इन सब के बीच अब करीब पांच हजार से ज्यादा लोग कड़ी सुरक्षा के बीच कश्मीर जा रहे हैं। आपको बता दें कि इनमें ज्यादातर लोग कश्मीरी पंडित समुदाय से हैं। ये सभी लोग कश्मीर में वार्षिक खीर भवानी मेले के लिए जा रहे हैं। आपको बता दें दोस्तों, Jammu के नगर कोटा से पांच हजार से अधिक लोग कड़ी सुरक्षा के बीच बुधवार को कश्मीर में वार्षिक खीर भवानी मेले के लिए रवाना हुए हैं। ये यात्रा चार दिन तक चलेगी। इसमें करीब अस्सी हजार प्रवासी कश्मीरी पंडित आएंगे। ऐसे में इसको लेकर भारत सरकार को पूरा सुरक्षा इंतजाम करना पड़ेगा। तो वहीं आपको बता दें, कठुआ के दहशतगर्दों का हुआ दी एंड। Pakistan में बनी मैगी चॉकलेट और दवाएं लेकर आए आतंकवादी। क्या मुंबई हमले जैसी थी इनकी साजिश? बता दें, jammu kashmir में तीन दिन के अंदर तीन बड़े आतंकी हमले हुए हैं, जिसमें आम लोगों के साथ सुरक्षा बल के जवानों को भी निशाना बनाया गया है। नौ जून को रियासी में हुए हमले के बाद कल रात करीब साढ़े आठ बजे कठुआ में आतंकियों ने हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि आतंकवादियों ने वहां Pakistan बॉर्डर से लगे हीरानगर के सैदा सुखल गांव में घरों का दरवाजा खटखटाकर पानी और खाना मांगा, जिस पर ग्रामीणों को शक हुआ और उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया, जिसके बाद मौके पर पहुंची सुरक्षा बलों की टीम ने आतंकियों को घेर लिया और दोनों तरफ से फायरिंग शुरू हुई। आतंकियों ने डीआईजी और एसएसपी की गाड़ियों को निशाना बनाकर हमला भी किया। तो वहीं जवाबी कार्रवाई में एक आतंकी ढेर हो गया, दूसरा आतंकवादी भी कुछ देर बाद मारा गया। इस दौरान मुठभेड़ में सीआरपीएफ का एक जवान भी शहीद हो गया, जो कि वाकई में बहुत दुखद खबर है। इस हमले में शामिल दूसरे आतंकी की तलाश जारी है। पूरे इलाके में घेराबंदी कर दी गई है और सर्च ऑपरेशन जारी है। आतंकी की तलाश के लिए ड्रोन से भी मदद ली जा रही है। वहीं जो आतंकी मारा गया उसके पास से मिले सामान से यह साबित हो गया है कि वो Pakistan से यहाँ दहशत फैलाने के इरादे से आया था। आतंकी के पास से तीस राउंड वाली तीन मैगजीन, चौबीस राउंड वाली एक मैगजीन, हैंड ग्रेनेड, पिछहत्तर राउंड गोलियां, एक लाख रुपए की करेंसी, Pakistan में बनी चॉकलेट खाने का सामान, Pakistan में बनी दवाएं, इंजेक्शन और एंटीना लगा हुआ एक हैंडसेट बरामद हुआ है। इनसे क्लियर समझ में आता है कि पूरे इंतजाम के साथ इनको भेजा गया था भारत में दहशत फैलाने के लिए।
ऐसे में अपने एक जवान के शहीद होने पर दोस्तों उनके परिवार को मजबूती मिल सके इस शोक की घड़ी में कामना जरूर करिएगा। साथ ही साथ आपको बता दें, बहुत बड़ी और भयावह खबर, जहां कुवैत के अपार्टमेंट में लगी भीषण आग, जिसमें कुल इकतालीस की मौत और भारतीय इसमें शामिल। जी हां, भारतीयों की कितनी संख्या है अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा संख्या में भारतीयों की मौत बताई जा रही है। खाड़ी देश कुवैत के दक्षिणी शहर मंगफ में बुधवार को एक इमारत में आग लग गई। इस घटना में कम से कम इकतालीस लोगों की मौत हुई है, जिसमें पांच भारतीय शामिल है। सरकारी कुवैत न्यूज एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में यह जानकारी दी है। आग बुधवार सुबह लगी और इमारत से लपटें उठती दिखाई दी है और ये आग देखते ही देखते बहुमंजिला इमारत के कई फ्लोर तक पहुंच गया। इस हादसे में मरने वाले पांच भारतीय केरल के रहने वाले हैं। कुवैती अथॉरिटीज का कहना है कि हम इस मामले की जांच कर रहे हैं और आग लगने के कारणों का पता लगाया जा रहा है। तो वहीं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कुवैत की इस घटना पर दुख जताया। PM Modi ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा कि कुवैत शहर में आग लगने की घटना दुखद है। मेरी संवेदनाएं उन सभी लोगों के साथ है जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया है। मैं प्रार्थना करता हूं कि जो भी लोग घायल हुए हैं वो जल्द ठीक हो जाएं। कुवैत में भारतीय दूतावास स्थिति पर बारीकी से नजर रखे हुए हैं। प्रभावितों की सहायता के लिए वहां के अधिकारियों के साथ मिलकर काम कर रहा है। पीड़ितों की हर संभव मदद की जाएगी। तो वहीं बता दें, चीन Pakistan दोनों का इलाज जानते हैं नए army chief Upendra Dwivedi. War map हो या LAC LOC, इन चीजों के हैं महारथी। बता दें, केंद्र सरकार ने लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी को नया सेना प्रमुख नियुक्त कर दिया है। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी फिलहाल सेना स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं। वो जनरल मनोज पांडे के 30 जून को रिटायर होने के बाद उनकी जगह लेंगे। गौरतलब है कि पिछले महीने ही केंद्र सरकार ने जनरल मनोज पांडे जी का कार्यकाल 31 मई को उनकी सेवानिवृत्ति से छह दिन पहले ही एक महीने के लिए बढ़ा दिया था। एक जुलाई उन्नीस सौ चौसठ को जन्मे द्विवेदी सैनिक स्कूल रीवा के पूर्व छात्र हैं। उनकी पहली तैनाती 15 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय सेना की 18 Jammu और कश्मीर राइफल्स में हुई थी। साथ ही साथ पांच उपलब्धियां उनके नाम पर दर्ज हैं दोस्तों, जिनके दम पर नियुक्त हुए हैं ये आर्मी चीफ। अगर ओवरऑल एवरेज आपको बताएं तो लेफ्टिनेंट उपेंद्र द्विवेदी जी का एक्सीलेंट परफॉर्मेंस रहा है। तो वहीं आपको बता दें, भारत दौरे से लौटकर क्या बोले Maldives के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू, कहा हमारी प्रगति में मिलेगी मदद। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के शपथ ग्रहण समारोह में बांग्लादेश, श्रीलंका और भूटान के राष्ट्रीय अध्यक्षों के साथ साथ Maldives के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू को भी बुलाया गया था। समारोह में शामिल होने के बाद अब मुइजू ने अपना अनुभव शेयर किया है। मुइजू ने कहा है कि ईश्वर की इच्छा से दोनों देशों के बीच मजबूत संबंधों से Maldives की समृद्धि बढ़ेगी। चीन समर्थक रुख के लिए मशहूर मुइजू ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके मंत्री परिषद के शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए अपनी पहली भारत यात्रा के अंत में मीडिया से कहा है कि ये यात्रा Maldives और क्षेत्र के लिए भी सफल रही है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। इस समारोह में भारत के पड़ोसी देशों और हिंद महासागर क्षेत्र के राष्ट्रीय अध्यक्षों ने भाग लिया। भारत आने से पहले मुइजू ने कहा था कि उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निमंत्रण पाकर बहुत खुशी हुई। वो शपथ ग्रहण कार्यक्रम में शामिल होकर भी उतना खुश नजर नहीं आए। Maldives के राष्ट्रपति मुइजू ने कहा कि प्रधानमंत्री।
मैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और विदेश मंत्री जयशंकर के साथ उच्च स्तरीय बैठकें कर सका, इसके लिए मैं आभारी हूँ। मुझे विश्वास है कि मजबूत द्विपक्षीय संबंध भविष्य में Maldives के लिए आकांक्षाओं को और बढ़ाएंगे। तो वहीं आपको बता दें, भारतीय नौसेना का ये योद्धा पहुंचा जापान, गर्मजोशी से हुआ स्वागत, खूबियां जान दंग रह जाएंगे आप। दरअसल भारतीय नौसेना का स्वदेशी stealth frigate INS Shivalik Japan Bharat समुद्री अभ्यास के आठवें संस्करण में भाग लेने के लिए योकोसुका पहुंच गया है। अधिकारियों ने इस बारे में जानकारी दी है। नौसेना के प्रवक्ता ने बयान में कहा कि पिछले कुछ वर्षों में यह समुद्री अभ्यास एक दूसरे की नौसेना के बारे में सीखने का अवसर प्रदान करता है। ये आपसी सहयोग को बढ़ावा देने और हिंद प्रशांत में समुद्री सुरक्षा के प्रति अपनी सजगता को भी दर्शाता है। अधिकारियों ने बताया कि अभ्यास के आठवें संस्करण में भाग लेने के लिए आईएनएस शिवालिक जापान के योकोसुका पहुंचा। यहां vice admiral Ito Hiroshi commander के जेएमएसडीएफ योकोसुका जिला और जापान में भारत के राजदूत सीबी जॉर्ज ने शिवालिक का गर्मजोशी से स्वागत किया। इस अभ्यास में बंदरगाह और समुद्री दोनों चरण शामिल हैं। तो वहीं आपको बता दें, pakistan में पुराने हिंदू मंदिर पर कब्जा बदल कर कर दिया मस्जिद, सामने आ गई जिन्ना के देश की असली सच्चाई। जी हां, pakistan का पंजाब इलाके में कभी हिंदू और सिखों की बड़ी आबादी रहा करती थी, लेकिन आज ये दोनों समुदाय यहाँ अल्पसंख्यक की स्थिति में है। सभी जानते हैं कि pakistan में अल्पसंख्यक होने का मतलब कट्टरपंथियों के डर के साय में जिंदगी गुजारना है। आज हालत यह है कि pakistan में हिंदुओं और सिखों के धार्मिक स्थलों पर कब्जा करके उन्हें मस्जिदों में बदल दिया गया है। हम आपको pakistan के ऐसे ही एक हिंदू मंदिर के बारे में बता रहे हैं दोस्तों, जो पंजाब प्रांत के सरगोधा में स्थित है। अब इस मंदिर को मस्जिद में बदल दिया गया है। इस मंदिर में अब हिंदुओं को आने की भी इजाजत नहीं है। खास बात यह है कि मंदिर के साथ ही एक गुरुद्वारे को भी मस्जिद का हिस्सा बना दिया गया है। pakistan के व्लॉगर माखन राम जटपाल ने इस मंदिर के अंदर जाकर इसकी सच्चाई वीडियो पर दिखाई है, जो बताता है कि pakistan में किस तरह से हिंदुओं के ऊपर अत्याचार किया जा रहा है। उसके बावजूद भी यूनाइटेड नेशन पूरे तरीके से इस मामले में शांत है। बड़े बड़े सुपर पावर कंट्रीज, अरब देश जो हमेशा से हिंदुओं को दबाने की कोशिश में लगे रहे हैं, अब जहां पर हिंदू दब रहा है वहां पर या अल्पसंख्यक दब रहा है, उनको उबारने के लिए उनके पास कोई जवाब ही नहीं है, कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। लेकिन भारत में जहां पर अल्पसंख्यक पूरे तरीके से सिक्योर, सुरक्षित और मजबूती के साथ बना हुआ है, उसके बावजूद भी झूठे झूठे जहरीले जहरीले बयानबाजी करके भारत को घेरने की कोशिश करते हैं, जबकि पिक्चर उल्टा है। ऐसे में आपकी क्या राय है दोस्तों, कमेंट में लिखकर अवश्य बताइएगा। और pakistan के अल्पसंख्यक समुदाय को आप लोग क्या सुझाव देना चाहेंगे बताइएगा जरूर। तो वहीं आपको बता दें, भारत को इस्लामिक देश बनाने की साजिश कर रहे थे पीएफआई के सदस्य। जी हां, हाईकोर्ट की बहुत बड़ी टिप्पणी। दरअसल बंबई उच्च न्यायालय ने प्रतिबंधित पॉपुलर फ्रंट ऑफ India यानी पीएफआई के तीन कथित सदस्यों को जमानत देने से इनकार करते हुए कहा है कि उन्होंने भारत को दो तक इस्लामिक देश में बदलने की साजिश रची थी और आपराधिक बल का इस्तेमाल करके सरकार को आतंकित करने का प्रयास किया था। न्यायमूर्ति अजय गडकरी और न्यायमूर्ति श्याम चांडक की खंडपीठ ने मंगलवार को रजी अहमद खान, उनैस उमर खयाम पटेल और कयूम अब्दुल शेख की जमानत याचिकाएं खारिज कर दी हैं। कोर्ट ने कहा कि उनके खिलाफ प्रथम दृष्टया सबूत मौजूद हैं। उन पर पीएफआई के सदस्य होने का आरोप है कि वे और वे भारत सरकार के खिलाफ साजिश रचने में संलिप्त हैं और ये बात निकलकर सामने आ रही है कि वो लोग भारत को इस्लामिक देश बनाने की साजिश कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे से पहले खालिस्तान समर्थकों की नापाक करतूत इटली में महात्मा गांधी की प्रतिमा तोड़ी। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए कल यानी कि तेरह जून को इटली रवाना होंगे। PM Modi के दौरे से पहले खालिस्तान समर्थकों ने इटली में महात्मा गांधी की प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया। खालिस्तान समर्थकों ने हरदीप सिंह निज्जर का भी जिक्र किया है। इटली में तेरह से पंद्रह जून तक जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन होगा। इससे पहले खालिस्तानी समर्थकों ने इटली में इस नापाक करतूत को अंजाम दिया है। इस घटना की तस्वीरें सामने आई हैं। इसमें दिखाई दे रहा है कि खालिस्तानी समर्थकों ने महात्मा गांधी की प्रतिमा तोड़ने के बाद वहां विरोध में नारे भी लिखे हैं। इस घटना पर विदेश मंत्रालय की प्रतिक्रिया सामने आई है। विदेश सचिव ने कहा है कि भारत ने इटली में महात्मा गांधी की प्रतिमा को नुकसान पहुंचाए जाने का मामला उठाया है। प्रतिमा को ठीक कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी की प्रतिमा को नुकसान पहुंचाए जाने को लेकर इटली के अधिकारियों से बातचीत की है। इस मामले में आवश्यक कार्रवाई की गई। तो वहीं बता दें, भारत ने पहली बार की इजराइल की आलोचना, गाजा पर हमले को ठहराया गलत, हमास को भी दिया संदेश। दरअसल भारत ने पहली बार गाजा में लगातार किए जा रहे हमले को लेकर इजराइल की कड़ी आलोचना की है। रशिया में सोमवार को एक बैठक के बाद जारी संयुक्त वक्तव्य में ब्रिक्स देश के विदेश मंत्रियों ने फलस्तीन की स्थिति बिगड़ने और विशेष रूप से गाजा पट्टी में जारी हिंसा को लेकर गंभीर चिंता व्यक्त किया है। विदेश मंत्रियों ने यूएनजीए प्रस्तावों और यूएनएससी संकल्प सत्ताईस बीस को प्रभावी तरीके से लागू करने के साथ साथ गाजा पट्टी में फलस्तीनी नागरिकों को मानवीय सहायता तत्काल शुरू करने और निर्बाध तरीके से इसके वितरण का आह्वान किया है। आपको बता दें कि ब्रिक्स देशों में प्रमुख रूप से ब्राजील, रशिया, भारत और चीन शामिल है। ब्रिक्स देशों ने हमास की कार्रवाई की भी निंदा की है। उन्होंने अपने बयान में कहा कि सभी बंधकों और नागरिकों की तत्काल और बिना शर्त रिहाई होनी चाहिए, उन्हें अवैध रूप से बंदी बनाया जा रहा है। तो वहीं बता दें, मोदी के प्रधानमंत्री बनने पर जिनपिंग ने साधी चुप्पी, घिरे तो चीनी दूतावास के बदले सुर, गलती पर पर्दा डालने को दी ये सफाई। जी हाँ, नरेंद्र मोदी ने इस रविवार को भारत के प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली। लगातार तीसरी बार पीएम बनने पर नरेंद्र मोदी को दुनिया भर के राष्ट्राध्यक्षों ने बधाई दी। तो वहीं भारत के पड़ोसी चीन की सत्ता में सर्व सर्वा शी जिनपिंग ने चुप्पी साध रखी है। शी जिनपिंग की ओर से मोदी को बधाई नहीं दिए जाने की चीन और भारत में ही नहीं कई देशों की मीडिया में चर्चा हुई है।
इसे दोनों देशों के तनावपूर्ण रिश्तों को और खराब करने की तरह से देखा गया है। आलोचना होने पर चीन की ओर से सफाई दी गई कि जिनपिंग चीन के राष्ट्रपति है और नरेंद्र मोदी ने पीएम पद की शपथ ली। ऐसे में उनके चीनी समकक्ष ली कियांग ली ने मोदी को बधाई दी है। चीन की ओर से ये सफाई आने के बाद शी जिनपिंग और ज्यादा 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 घिर गए हैं। सोशल मीडिया पर यूजर्स ने उनके बयानों के स्क्रीनशॉट वायरल कर दिए, जिसमें उनकी ओर से बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना और पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ को शपथ लेने पर बधाई दी थी। सोशल यूजर्स ने सवाल किया है कि क्या पीएम के पीएम को बधाई देने का नियम सिर्फ भारत के लिए ही है? कुछ महीने पहले तक तो जिनपिंग दूसरे पड़ोसी देशों के प्रधानमंत्रियों को भी बधाई दे रहे थे। अब ऐसे में राष्ट्रपति जिनपिंग के नरेंद्र मोदी को बधाई न देने के मामले को ठंडा करने के लिए अब चीनी दूतावास की ओर से बयान जारी किया गया है। भारत में चीनी दूतावास के प्रवक्ता ने स्टेटमेंट में कहा है कि चीन और भारत महत्वपूर्ण पड़ोसी देश हैं, ऐसे में बॉर्डर विवाद समेत सभी प्रासंगिक मुद्दों को ठीक से संभाला जाना चाहिए। भारत चीन के मजबूत और स्थिर संबंध सिर्फ दोनों देशों के ही नहीं, पूरे क्षेत्र में शांति और विकास के लिए जरूरी है। चीन पड़ोसियों से अच्छे रिश्ते चाहता है और द्विपक्षीय संबंधों को सही दिशा में आगे बढ़ाने के लिए भारत के साथ काम करने को इच्छुक है। यानी कि हर तरीके से जिनपिंग वाले बात को दबाने की कोशिश की गई है ताकि लोगों का ध्यान और मुद्दों पर जा सके। जिनपिंग ने अब तक बधाई नहीं दी उस मुद्दे को कोई सोच ही ना सके, ऐसा गेम खेलने की कोशिश में लगा हुआ है China. लेकिन आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या वजह रही होगी कि जिनपिंग PM Modi को बधाई नहीं दे रहे हैं? तो वहीं आपको बता दें, आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू और ओडिशा में मोहन मांझी ने ली सीएम पद की शपथ। जी हां, आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण के बाद अब ओडिशा में सीएम पद का शपथ ग्रहण हुआ, जहां चार बार के विधायक और ओडिशा के कद्दावर आदिवासी नेता मोहन चरण मांझी ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। इसके साथ ही राज्य में पहली बार बीजेपी सरकार का गठन हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी शपथ समारोह स्थल में मौजूद रहे। इनके अलावा कार्यक्रम में कई राज्यों के मुख्यमंत्री और कई केंद्रीय मंत्री भी शामिल हुए। ओडिशा की कैबिनेट में सीएम समेत कुल सोलह लोग शामिल हैं। ऐसे में दोस्तों आप लोग ओडिशा के इस कद्दावर नेता, आदिवासी नेता मोहन चरण मांझी जी को कॉन्ग्रेचुलेशन कहना मत भूलिएगा। तो वहीं ये थी अभी की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के कमेंट में जय हिंद अवश्य कहिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा इस वीडियो को भारी मात्रा में। मिलता है अगली बड़ी खबर में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।